नमस्कार। EXAM में फेल, करियर में सफल। आज कुछ ऐसी डिफरेंट स्टोरीज मैं आपको बताऊंगा। बहुत अभी EXAM चल रहे हैं, बहुत सारा स्टूडेंट क्या करते हैं, EXAM में फेल हो जाते हैं या किसी सब्जेक्ट में कम नंबर आ जाते हैं, हताश निराश उदास हो जाते हैं। बहुत सारे बच्चे तो तीन तीन चार चार साल से नीट की तैयारी कर रहे होते हैं, जेईई की तैयारी कर रहे होते हैं, फिर भी सक्सेस नहीं होते। तो क्या करते हैं, बहुत से अधिकतर स्टूडेंट सुसाइड कर लेते हैं या फिर हताश निराश होकर घर पे बैठ जाते हैं। EXAM का स्ट्रेस सिर्फ स्टूडेंट के ऊपर ही नहीं होता है, उनकी फैमिली पर, आसपास पड़ोस में, जबकि आसपास पड़ोस में EXAM चल रहे हो ना टेंथ के या ट्वेल्थ के, तो कितना एक अजीब माहौल होता है। सभी जने EXAM की बात करते हैं जैसे कोई भारी कोई पहाड़ चल रहा हो, और सभी कहते हैं नहीं यार मेरे बच्चे के EXAM चल रहे हैं यार, मुझे बिल्कुल टाइम नहीं है, मेरे बच्चे पे ध्यान देना है। आधा होगा तो माँ बाप अपने स्टूडेंट के ऊपर खड़ा करते थे, exam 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 कर, JEE, NEET, state exam, UPSC, कुल मिलाकर साठ लाख स्टूडेंट हर साल EXAM देते हैं। इसमें नीट के सत्रह लाख स्टूडेंट EXAM देते हैं, नब्बे हजार स्टूडेंट पास होते हैं और उनको सीट मिलती है। आईआईटीज में सोलह लाख स्टूडेंट EXAM देते हैं, सोलह हजार स्टूडेंट को सीट मिलती है। बाकी स्टूडेंट क्या है, औसत एवरेज रहते हैं, वो अपनी सीट क्लियर नहीं कर पाते, चार चार साल से मेहनत कर रहे होते, हताशा निराशा में डूब जाते। बहुत सारे स्टूडेंट जब नीट और उसमें सक्सेस होते हैं ना यूपीएससी में, तो अपनी मार्कशीट संभाल के रखते हैं। लेकिन कुछ ऐसे फेलियर लोग भी हैं पढ़ाई में जिन्होंने अपनी मार्कशीट संभाल के रखी और आज उनकी मार्कशीट वायरल हो रही है। और वो पांच डिफरेंट स्टोरी आज मैं आपको सुनाऊंगा कि आप देखोगे तो जो EXAM में फेल हुए लेकिन करियर में सफल हुए। तो ध्यान रखना, EXAM में कम नंबर आए मेहनत करने पर भी, या EXAM में आप फेल हो जाओ तो हताश निराश मत होना। जीवन के और बहुत सारे कई रास्ते हैं, शायद उसमें आप सफल हो सको। अंकुर वारिकू का नाम आपने सुना होगा, यूट्यूब पर आप अंकुर वारिकू सर्च करना, सबसे ज्यादा आजकल इन्हीं का रिज्यूमे वायरल हो रहा है। नाइनटीन नाइंटी एट में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इन्होंने जेई का EXAM दिया, फेल हुए। नाइनटी नाइन में दिया, फेल हुए। दो हज़ार एक में दिल्ली फिजिक्स EXAM में फेल हुए। लेकिन क्या हुआ, क्या वो जीवन में कुछ नहीं कर पाए? आज वो एक सफल यूट्यूबर है, इनके YouTube channel पर बारह लाख सब्सक्राइबर है। इसके अलावा एक सफल बिजनेसमैन है, मोटिवेशनल कोच हैं। तो क्या आप EXAM में फेल हो जाते हो, क्या आपको EXAM में कम नंबर आते तो आप जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे? बहुत कुछ कर पाओगे। अंकुर वारिकू का की स्टोरी देख लो, कितने फेल हुए, कितने EXAM में फेल हुए, फिर भी आज एक सफल एंटरप्रेन्योर है, सफल बिजनेसमैन है। तो EXAM में कम नंबर आए तो घबराना मत। अवनीश कुमार शरण, इनकी भी मार्कशीट बहुत वायरल हो रही है आजकल। टेंथ में 44% आए, थर्ड डिवीजन से पास हुए टेंथ में। लोगों ने कहा कि आप कुछ नहीं कर पाओगे, बिल्कुल आपको तो छोटा मोटा थैला चलाना पड़ेगा, क्या करोगे जीवन में। माँ बाप रिश्तेदारों ने सब ने इनको डांट लगी जब दसवीं में थर्ड डिवीजन आए। लेकिन क्या हुआ, फिर आगे चल के इन्होंने मेहनत की और आईएएस बने। तो फिर आपके मार्क्स आपके किस जगह रह जाते हैं आपको पता नहीं चलता है। ठीक है, अभी कम नंबर आए तो आगे भी तो अच्छे नंबर आएंगे। क्या जीवन यहीं खत्म हो जाता है? नहीं। आजकल अवनीश कुमार की आप मार्कशीट देखना, इंटरनेट पर बहुत वायरल हो रही है। आईएएस हैं और ये दसवीं में थर्ड डिवीजन पास हुए। इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि आपके मार्क्स कम आए तो आप जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे, बहुत कुछ कर पाओगे, बस दिल में जोश, जुनून और जज्बा रखना। यूट्यूब पर अमित शर्मा का नाम सुना होगा, क्रेजी एक्स वाई जेड करके चैनल है, सबसे पॉपुलर चैनल, ढाई करोड़ सब्सक्राइबर हैं। आईआईटी रुड़की में ये पढ़ते थे, फर्स्ट सेमेस्टर में फेल हो गए, सेकंड सेमेस्टर में 100 में से 6 नंबर आए और फिर उन्होंने वापस तैयारी की तो 100 में से 35 नंबर आए। तो क्या हुआ, कम नंबर आने पर ये कहीं रुके नहीं, कहीं नहीं रुके और आज एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन के रूप में। तो जीवन में ध्यान रखना कि अगर आपको EXAM में कम नंबर मिले तो अपनी लाइफ खत्म मत करना, अपने आप को हताशा और निराशा में मत डुबाना। जीवन में बहुत सारे रास्ते हैं, ये स्टोरीज देखो आप, आपके सामने ये स्टोरी है। जीवन में इनके भी तो लाइफ में बहुत कम नंबर आए थे, फिर भी आज ये ऊंचाइयों पर पहुंचे हैं अपनी मेहनत, जोश और जुनून के बल पर। यूपी के जीएसटी कमिश्नर प्रदीप कुमार सोनी बारहवीं में थर्ड डिवीजन पास हुए थे और आज सीनियर आईएएस हैं यूपी में। तो क्या इनके मार्क्स इनकी सफलता को रोक पाए? नहीं। ध्यान रखना, किसी भी EXAM में कोई मार्क्स होते तो वो आपकी सफलता का बेंचमार्क नहीं होते हैं। जीवन में आपको EXAM में कम नंबर मिले तो आप ये मत सोचो कि मैं जीवन में कुछ नहीं कर पाऊंगा। आपके सामने एग्जाम्पल है ये प्रदीप कुमार सोनी, यूपी में जीएसटी कमिश्नर, सीनियर आईएएस, बारहवीं में थर्ड डिवीजन आए थे, लेकिन आज आईएएस है। कैसे? किसी एक EXAM में कम नंबर आने से आपकी योग्यता कम नहीं हो जाती है। मेहनत करते रहे, जुनून से मेहनत करते रहे, कहीं ना कहीं आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आईपीएस मनोज शर्मा, इनकी भी मार्कशीट बहुत वायरल हो रही है। ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स में फेल हो गए थे, लेकिन क्या हुआ, फिर भी इन्होंने मेहनत की, जोश जुनून से पढ़ाई की और आईपीएस बने। तो ये स्टोरीज आप देख लो, जीवन में कम नंबर आए तो ये मत सोचना कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। लाइफ में किसी EXAM में फेल हो जाओ तो अपनी लाइफ को खत्म मत कर देना, सुसाइड मत कर देना। पीछे अपनी फैमिली को देखना, अपने माँ बाप को देखना, उनकी कितनी उम्मीदें हैं आपसे। ये फाइव स्टोरी देखो, ये भी तो EXAM में फेल हुए थे, इनके भी तो EXAM में कम नंबर आए थे, तो क्या ये यहीं रुके? नहीं, ये आगे बढ़े और इन्होंने सफलता के झंडे गाड़े। तो EXAM में टॉप आना सफलता का पैमाना नहीं होता है। ठीक है, आपने मेहनत की और नंबर नहीं आए तो कोई बात नहीं, हताश निराश नहीं हो। जिंदगी के और नए अवसर हैं, आपकी जिंदगी की नए राहें खुलती है। कहीं ना कहीं आप मेहनत करते रहें, जो जुनून के साथ में, कहीं ना कहीं तो आपको किसी न किसी फील्ड में आपको सफलता अवश्य मिलेगी।